पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान पर भड़का तालिबान, कहा दो टूक कहने का आपको कोई हक नहीं। afghanistan में सरकार बनने के बाद तालिबान धीरे धीरे अपने सभी वादों को भूलता हुआ दिखाई दे रहा है। हाल ही में ऐसा एक बार फिर से देखने को मिला जब तालिबानी प्रवक्ता ने कहा कि दूसरे देशों का ये कहना कि तालिबान को समावेशी सरकार बनानी चाहिए, ये पूरी तरह से गलत है और इन देशों को ऐसी बात कहने का कोई अधिकार नहीं है। जी हाँ, afghanistan में समावेशी सरकार बनाने की पाकिस्तान की मांग को लेकर तालिबान भड़क गया है। तालिबान के एक प्रवक्ता ने कहा कि दूसरे देशों को तालिबान को समावेशी सरकार बनाने की नसीहत देने का कोई अधिकार नहीं है। तालिबान के प्रवक्ता और उप सूचना मंत्री जबीहुल्लाह मुजाहिद ने ये बयान दिया है। पाकिस्तान और अन्य देशों ने तालिबान से अपील की है कि वे afghanistan में सबको साथ लेकर चले और एक समावेशी सरकार का निर्माण करे। हालांकि तालिबान ने इस मसले पर अब तीखी प्रतिक्रिया दी है। जबीहुल्लाह मुजाहिद ने डेली टाइम्स के साथ बातचीत में कहा कि पाकिस्तान या किसी अन्य देश को तालिबान से ऐसी बातें कहने का कोई अधिकार नहीं है।